तो नमस्कार, मैं दीपक सिंह राजपूत, आपका BAL MASTER DEEPAK channel में स्वागत है। साथियों, इस वीडियो में हम बात करेंगे आज bihar ki kla sanskriti से संबंधित प्रमुख तथ्यों की और पर्यटन से संबंधित जो भी वहाँ के प्रमुख स्थल हैं उनकी बात करेंगे। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो जो भी बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो उन सब के लिए वीडियो उपयोगी रहने वाला है, तो कृपया ध्यान से देखें इसको। साथियों, जो सोनपुर एक शहर है और आपको पता है कि ये सोनपुर जो शहर है ये बिहार के सारण ज़िले, किस ज़िले में? बिहार के सारण ज़िले में स्थित एक शहर है। और यहाँ पर क्या होता है, एक विशाल पशु मेले का आयोजन होता है कार्तिक पूर्णिमा को। कब होता है? कार्तिक पूर्णिमा को। और सोनपुर में एक ब्रह्मा मंदिर भी है। और जो जो पशु मेला होता है यह एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला होता है। और जो ये पशु मेले का आयोजन होता है साथियों, तो यह सारण और वैशाली जो जिला है इसकी सीमा पर इस मेले का आयोजन होता है। और जो सोनपुर शहर है यह किस जिले में स्थित है? तो यह है वैशाली, सॉरी, यह सारण जिले में स्थित है सोनपुर शहर। तो अगर पूछा जाए कि सोनपुर शहर किस जिले में है तो तो सारण जिले में है। और जो सोनपुर मेला है तो वो लगता है आपको सारण और वैशाली जिले की सीमा पर। और यदि वैशाली विकल्प और सोनपुर सीमा विकल्प में ना हो तो आपको जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा कि सोनपुर जो मेला लगता है वो सारण जिले के सोनपुर में लगता है, ठीक है। और ये कब लगता है? कार्तिक पूर्णिमा को, ठीक है। नेक्स्ट साथियों की जो मधुबनी पेंटिंग है, जो बिहार की प्रमुख पेंटिंग है, तो यह बिहार के मिथिला क्षेत्र व मधुबन नामक गांव से उत्पन्न हुई। कहाँ से? मिथिला क्षेत्र और मधुबन नामक गांव से उत्पन्न हुई। प्राकृतिक रंगों का इस मधुबनी पेंटिंग में प्रयोग होता है, जैसे चावल का पाउडर, हल्दी और चंदन, ठीक है। और जो मधुबनी पेंटिंग के प्रमुख प्रकार की बात करें तो इसके दो ही प्रकार होते हैं, एक तो होता है भित्ति चित्र और एक होता है आपका अर्पण, ठीक है। कौन कौन? भित्ति चित्र यानी जो दीवारों पर चित्रकारी की जाती है, और अर्पण दूसरा इसका प्रकार है। जो मधुबनी इसका नाम पड़ा तो ये इसलिए पड़ा क्योंकि मधुबनी एक बिहार में जिला है और उसी क्षेत्र से संबंधित एक पेंटिंग है। तो मधुबनी बिहार में स्थित एक जिले का नाम है। और मधुबनी पेंटिंग की जो प्रमुख चित्रकार करने वाली महिला है, चित्रकारी महिला, तो उनके नाम है सीता देवी, जगदम्बा देवी, महासुंदरी देवी, बउआ देवी। ये क्या है? मधुबनी पेंटिंग की विख्यात चित्रकारी हैं। नेक्स्ट है पाइका नृत्य। साथियों, जो पाइका नृत्य है यह बिहार एवं झारखंड में प्रचलित है। यह नृत्य युद्ध की तैयारियों से जुड़े रिवाजों का एक शैलीगत प्रतिनिधित्व है। इसमें क्या होता है? युद्ध की तैयारियों से जुड़े रिवाजों का एक शैलीगत प्रतिनिधित्व है। और यह पाइका जो नृत्य है, इसे झारखंड का जो मुंडा समुदाय है, यह इस नृत्य को करता है। कौन करता है? मुंडा समुदाय। किस नृत्य को करता है साथियों? तो यह पाइका नृत्य को करता है। ठीक है। नेक्स्ट है साथियों की मधुबनी चित्रकारी क्या है? तो यह मिथिला के महिला कला महिला कलाकारों की चित्रकारी है। क्या? मधुबनी चित्रकारी। ठीक है। नेक्स्ट है मंजूषा कला, तो यह अंग प्रदेश की लोक कला है। पत्थर कट्टी, पत्थर को तराश कर मूर्ति बनाने को क्या कहते हैं? पत्थर कट्टी कहते हैं। ठीक है। टिकली कला, टिकली कला की बात करें तो वह क्या है साथियों? यह है कारीगर, इसमें क्या करते हैं? टिकली कला में कारीगर पिघले कांच का उपयोग करते हैं। कारीगर क्या करते हैं? पिघले कांच का इसमें उपयोग करते हैं। छऊ नृत्य क्या है? तो यह बिहार एवं पश्चिम बंगाल का नृत्य है। छऊ नृत्य क्या है? यह बिहार एवं पश्चिम बंगाल का एक नृत्य का प्रकार है। विदेशी नृत्य में क्या होता है साथियों? इसकी हम बाद में बात करेंगे। अभी हम यह जान लेते हैं कि ये क्या है, कहाँ का है। तो यह बिहार का प्रचलित नृत्य है और इसकी जो प्रारंभ करता है वो कौन है आपके? भिखारी ठाकुर। कौन है? भिखारी ठाकुर ने विदेशी नृत्य, विदेशी नाट्य को प्रचलित किया। जुमारी नृत्य क्या है? जुमारी नृत्य ये साथियों गुजरात के गरबा के रूप में जाना जाता है इसको, और यह बिहार का एक नृत्य है। बिजमेल लोकगीत, इस लोकगीत में राजा विजयमल की वीरता का वर्णन किया जाता है और यह लोकगीत बिहार के क्षेत्रों में प्रचलित है। दीपावली मेला कहाँ लगता है? तो यह नालंदा जिले में लगता है। पर्यटन से संबंधित फैक्ट की बात करते हैं साथियों, तो बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की टैगलाइन की बात की जाए तो इसकी टैगलाइन है साथियों क्या? ब्लिसफुल बिहार। क्या है? ब्लिसफुल बिहार। और यह अभियान कब शुरू हुआ? तो यह 2005 में शुरू हुआ। ठीक है, क्या? ब्लिसफुल बिहार। और इसकी टैगलाइन है किसकी है? बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की ये टैगलाइन है। बिहार पर्यटन का लोगो क्या है? तो Bihar tourism blissful Bihar, Bihar पर्यटन का ये लोगो है। पर्यटकों की सुरक्षा हेतु पर्यटन सुरक्षा बल का गठन किया गया। ठीक है, और बिहार सरकार के पर्यटन ने आठ पर्यटक आठ पर्यटक सर्किट को चिन्हित किया है। कितने सर्किट को? आठ पर्यटक सर्किट को चिन्हित किया है। और जो बिहार पर्यटन का प्रतीक चिन्ह है तो वो है साथियों क्या है? पीपल का वृक्ष। पीपल वृक्ष क्या है? बिहार पर्यटन का प्रतीक चिन्ह। लोगो है इसका बिहार टूरिज्म ब्लिसफुल बिहार। ठीक, नेक्स्ट है साथियों की जो आठ पर्यटक सर्किट हैं किसके, पर्यटन विभाग के, बिहार सरकार के, तो वो कौन कौन से हैं? पहला है बौद्ध सर्किट, दूसरा है जैन सर्किट, तीसरा है सूफी सर्किट, चौथा है रामायण सर्किट, पांचवा है शिव शक्ति सर्किट, छठवां है सिख सर्किट, सातवां है गांधी सर्किट, आठवां है प्राकृतिक एवं वन्य जीव सर्किट। ठीक है, आगे हम बात करें तो साथियों आपको इसको इस तरीके से याद रखना है कि ये पांच जो सर्किट हैं ये तो आपके धर्मों से संबंधित हैं, जैसे बौद्ध धर्म से हो गया, ये जैन धर्म से हो गया, ये आपका मुस्लिम धर्म से हो गया सूफी, ये आपके हिंदू धर्म से रामायण, और ये सिख धर्म से। तो ये आपके पांच धर्म से संबंधित ये हो गए। और छठवां हो जाएगा आपके शिव शक्ति, और एक सातवां गांधी सर्किट, और आठवां प्राकृतिक एवं वन्यजीव सर्किट, जो कि क्या है, पर्यटन विभाग के आठ पर्यटक सर्किट हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं बोध गया। साथियों जो बोध गया है यह गया जिले में स्थित है। किसमें है? गया जिले का एक नगर का नाम है बोध गया। और इस बोध गया के पास निरंजना नदी बहती है। कौन सी नदी बहती है? तो निरंजना नदी बहती है। और यहाँ पर क्या है, बोध गया में महाबोधि मंदिर है साथियों, और जिसको वर्ष 2002 में यूनेस्को ने विश्व विरासत घोषित किया है। क्या? विश्व विरासत स्थल घोषित किया है। और आपको यह भी जानकारी होना चाहिए कि जो बोध गया है यहाँ पर भगवान गौतम बुद्ध को क्या हुआ था, ज्ञान प्राप्त हुआ था। कहाँ पर? बोध गया में। ठीक है, और इस महाबोधि मंदिर के पास अनिमेथलोचन चैत्य स्थित है। किसके पास है? महाबोधि मंदिर के पास क्या स्थित है? अनिमेथलोचन चैत्य स्थित है। ठीक है, बोध गया में साथियों मगध विश्वविद्यालय स्थित है। और इस बोध गया से ही सम्राट अशोक ने पीपल के पौधे श्रीलंका भिजवाए थे। कहाँ से? बोध गया से। किसने? अशोक ने पीपल के पौधे श्रीलंका भिजवाए थे। और बोधि वृक्ष किसे कहते हैं? तो जिस वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, और इस स्थान को क्या कहते हैं? उरुवेला कहते हैं। क्या कहते हैं? उरुवेला कहते हैं। नालंदा की बात करें साथियों तो यह बिहार का एक जिला है और नालंदा प्राचीन काल में शिक्षा का एक प्रमुख केंद्र रहा है। और गुप्त वंश द्वारा नालंदा की स्थापना बौद्ध मठ के रूप में की गई थी। और यह किसकी यानी किसकी बात हो रही है यहाँ पे? नालंदा विश्वविद्यालय की बात हो रही है, जिसकी स्थापना किस किसने की थी? तो गुप्त सम्राट कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। और इस नालंदा विश्वविद्यालय को जो नष्ट करने वाला मुस्लिम शासक था वो कौन था? बख्तियार खिलजी। ठीक है, तो पूछ लिया जाता है कि नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किस मुस्लिम शासक ने किया, तो उसका नाम क्या था साथियों? बख्तियार खिलजी। ठीक है, नालंदा महाविहार को विश्व धरोहर समिति द्वारा ऐतिहासिक महत्व के विरासत स्थल के रूप में जोड़ा गया है। किसको? नालंदा महाविहार को। और जो नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को नियुक्त किया गया था। किसको? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय का प्रथम कुलपति। और बुद्धगुप्त और पाल सम्राट धर्मपाल ने नालंदा विश्वविद्यालय को क्या दिए थे? अनुदान दिए हैं। किस किसने? बुद्धगुप्त और पाल शासक धर्मपाल ने। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं विश्व शांति स्तूप की। ठीक है, तो साथियों यह राजगीर में स्थित है, जो कि एक नालंदा जिले का एक शहर का नाम है राजगीर। और यह विश्व शांति स्तूप जापानियों द्वारा निर्मित यह सफ़ेद रंग का एक विशाल स्तूप है। यह रत्नागिरी पहाड़ी पर स्थित है। अगर पूछा जाए कि यह किस पहाड़ी पर स्थित है साथियों, तो यह रत्नागिरी पहाड़ियों पर स्थित है। इस स्तूप पर चारों दिशाओं में बुद्ध की मूर्तियां स्थापित हैं। आपको दिख रही हैं कि यह जो आ, आपकी ये शेर बने हुए हैं। और इस जो विश्व शांति स्तूप है इसके चारों ओर क्या है, तो ये बुद्ध की मूर्तियां स्थापित हैं। किसके? विश्व शांति स्तूप के पास। यह जो आपको दिख रहे हैं ये क्या है, आपके शेर हैं यहाँ पे। किसके? विश्व शांति स्तूप के पास। इस स्तूप के पास साथियों एक मंदिर है जहाँ सार्वभौमिक शांति के लिए प्रार्थना की जाती है। किसके पास? विश्व शांति स्तूप के पास। तो इसमें आपको यह याद रखना है कि विश्व शांति स्तूप रत्नागिरी पहाड़ी पर स्थित है, राजगीर में स्थित है, जो कि नालंदा जिले का एक शहर है, और यह जापानियों द्वारा बनाया गया था। और इसका रंग की बात की जाए तो यह सफ़ेद रंग का है। ठीक है, सूर्य मंदिर, जिसको देव सूर्य मंदिर भी कहते हैं, और कहीं कहीं इसका नाम देवार्क सूर्य मंदिर भी मिलता है। क्या मिलता है? देवार्क सूर्य मंदिर भी इसका नाम मिलता है। यह बिहार के औरंगाबाद जिले में स्थित है, देव नामक स्थान पर। कहाँ पर? देव नामक स्थान पर औरंगाबाद जिले में स्थित है। और यह सूर्य साथियों इसकी विशेषता क्या है कि यह अन्य सूर्य मंदिरों की तरह पूर्वाभिमुख न होकर पश्चिमाभिमुख है। ठीक है, तो यह आपको लाइन याद रखनी है कि यह जो सूर्य मंदिर है यह पूर्वाभिमुख न होकर पश्चिमाभिमुख बना हुआ है। प्रत्येक वर्ष इस मंदिर के पास सूर्य अचला सप्तमी को, सूर्य अचला सप्तमी को महोत्सव का आयोजन होता है। कहाँ पर? सूर्य मंदिर के पास, जो कि औरंगाबाद जिले में देव नामक स्थान पर है। ठीक है, आगे बात करें हम विष्णुपद मंदिर जो कि गया जिले में स्थित है और इस मंदिर का निर्माण इंदौर की रानी अहिल्याबाई ने किया था। किसने किया था? इंदौर की रानी अहिल्याबाई ने इसका निर्माण करवाया था। और यह जो गया शहर है यह किस नदी के किनारे है? तो यह फल्गु नदी के किनारे है। यह आप जो चित्र देख रहे हैं साथियों, यह किसका है? विष्णुपद मंदिर का है। काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है, तो आपको यह बात यहाँ पे याद रखनी है। आगे हम बात करते हैं विक्रमशिला विश्वविद्यालय की, जो कि विश्वविद्यालय बौद्ध शिक्षा के लिए बनाया गया था। और इसकी स्थापना की बात करें तो पाल शासक धर्मपाल ने इसकी स्थापना की थी। और यह साथियों, यह विश्वविद्यालय जो है तो वह वज्रयान तांत्रिक शाखा का एक प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय केंद्र था। और यहाँ पर वज्रयानी शिक्षा के साथ साथ भाषा विज्ञान, तत्वमीमांसा, न्याय, गणित, योगशास्त्र और तर्कशास्त्र आदि की यहाँ पर शिक्षा दी जाती थी। और इसकी जो स्थापना की थी वो किसने की थी? धर्मपाल ने, बौद्ध पाल सम्राट धर्मपाल ने। आगे हम बात करते हैं तो वो है केसरिया स्तूप, जो कि पूर्वी चंपारण, बिहार के पूर्वी चंपारण जिले में स्थित है। और साथियों, यह बौद्ध स्तूप विश्व का सबसे ऊंचा स्तूप है। इसकी क्या विशेषता है कि यह स्तूप जो है विश्व का सबसे ऊंचा स्तूप है। और इसकी ऊंचाई की बात करें तो यह इसकी ऊंचाई है इक्यावन फीट, ठीक है। यह जो आप जो चित्र देख रहे हैं यह किसका चित्र है? तो यह केसरिया स्तूप का चित्र है जो कि पूर्वी चंपारण जिले में बना हुआ है। अगली बात करें तो वो है सदाकत आश्रम, जो कि पटना में स्थित है। और यह साथियों, इसकी जो स्थापना की थी तो स्वतंत्रता सेनानी मजहूरल मजह मजहरूल हक ने सदाकत आश्रम की स्थापना की कब? 1921 ईस्वी में। और यहाँ पर साथियों, भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, इन्होंने अवकाश ग्रहण करने के बाद सदाकत आश्रम में ही अपना निवास स्थान बनाया था। किसने? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने। कहाँ पर? सदाकत आश्रम पटना में। तो ये आपको याद रखना है। दीदारगंज जो कि पटना में स्थित है, यहाँ पर साथियों मौर्यकालीन चामर ग्रहणी यक्षिणी, चामर ग्रहणी यक्षिणी की प्रतिमा प्राप्त हुई है। ये जो आप देख रहे हैं ये दीदारगंज की यक्षिणी है, है ना। और जो यह अभी यक्षिणी है ये पटना संग्रहालय में सुरक्षित है। कहाँ पर है अभी? तो यह पटना संग्रहालय में सुरक्षित है। बराबर की गुफाएं जो कि जहानाबाद जिले में स्थित है साथियों, और यह मौर्यकालीन गुफाएं हैं। इसका जो निर्माण करवाया था ये मौर्य शासकों ने करवाया था। और सम्राट अशोक के तीन एवं उनके पोता दशरथ के तीन शिलालेख इस बराबर की गुफा में सुरक्षित हैं। बराबर पहाड़ी में चार गुफाएं हैं, कैड चौपड़, लोमस ऋषि, सुदामा गुफा और विश्व झोपड़ी गुफा, ठीक है।
और यह जो गुफाएं हैं साथियों, आजीवक संप्रदाय के भिक्षुओं के ध्यान स्थल के लिए इनका निर्माण किया गया था। किसका? बराबर की गुफाओं का। किसके लिए? आजीवक संप्रदाय के भिक्षुओं के ध्यान स्थल के लिए इनका निर्माण हुआ था। नेक्स्ट है साथियों कुम्हरार। कुम्हरार जो कि एक पटना में जगह है। यहाँ पर साथियों क्या हुआ कि प्राचीन पाटलिपुत्र के अवशेष प्राप्त हुए। जो पाटलिपुत्र नगर था प्राचीन काल का, उसके यहाँ पर अवशेष प्राप्त हुए और मौर्यकालीन राजप्रसाद की एक विशाल कक्ष के भी यहाँ पर अवशेष प्राप्त हुए। साथ ही साथ कुषाण एवं गुप्त काल के भी यहाँ पर अवशेष प्राप्त हुए। कहाँ पर? कुम्हरार पटना में, जो कि एक जगह का नाम है। आगे बात करें सप्तपर्णी गुफा, जो कि नालंदा जिले के राजगीर शहर में स्थित है। यहाँ पर साथियों अजातशत्रु जो कि हर्यक वंश का एक शासक था, इसके शासनकाल में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में बौद्ध धर्म की प्रथम संगीत हुई थी। आपको बताया कि जो बौद्ध धर्म की जो संगीति हुई थी, चार हुई थी, जिसमें से पहली संगीति जो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, है ना, जो कहाँ हुई थी? सप्तपर्णी गुफा में। तो ये जो आप चित्र देख रहे हैं, ये सप्तपर्णी गुफा का चित्र है। आगे बात करते हैं लोरिया नंदनगढ़, जो कि पश्चिमी चंपारण जिले में है। साथ ही वह अशोक स्तंभ के लिए प्रसिद्ध है। क्या? लोरिया नंदनगढ़। और यहाँ पर बौद्धकालीन प्रमुख केंद्र है, यह बौद्धकालीन प्रमुख केंद्र है। और यहाँ पर सिक्का बनाने का सांचा प्राप्त हुआ है। कहाँ पर? लोरिया नंदनगढ़ में, जो कि बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। ठीक है। मुरली भरगुआ, यह एक स्थल का नाम है जो कि पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। कहाँ पर है? पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है, जो कि राजकुमार शुक्ल का जन्म स्थान है। आपको यह याद रखना है कि जो मुरली भरगुआ है, यह राजकुमार शुक्ल जी का जन्म स्थान है। और राजकुमार शुक्ल जी कौन है? तो वह महात्मा गांधी जी को चंपारण लाए थे। क्यों? क्योंकि वहाँ पर समस्या थी किसकी? नील खेती की। तो चंपारण सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत गांधी जी ने की थी कब? 1917 में। ठीक है। तो ये राजकुमार शुक्ल की क्या है? ये जन्मभूमि है। क्या? मुरली भरगुआ, ये आपको याद रखना है। साथियों अगला जो तथ्य है वो है मनिहार मठ, जो कि नालंदा जिले के राजगीर नगर में है। यह एक साथियों गुप्तकालीन मठ है और यह जो स्थान है वो सर्प पूजा से संबंधित है। किससे संबंधित है? सर्प पूजा से संबंधित है। यह एक गुप्तकालीन मठ है। सुल्तानगंज साथियों जो कि भागलपुर जिले में स्थित है, यह गंगा नदी के बीच एक छोटा पहाड़ है जिस पर अजगैबीनाथ महादेव का मंदिर है। जो आप ये मंदिर देख रहे हैं किसका मंदिर है? तो यह अजगैबीनाथ महादेव जी का मंदिर है, है ना। इन पहाड़ों पर बौद्धकालीन मूर्तियां हैं जो कि खुदी हुई हैं। कहाँ पर? सुल्तानगंज में। और यहाँ से एक गुप्तकालीन शिलालेख मिला है। कहाँ से? तो सुल्तानगंज भागलपुर से।
नेक्स्ट है साथियों बुद्ध स्मृति पार्क, जो कि पटना में है। आप ये देख रहे हैं कि इस बुद्ध स्मृति पार्क में एक आपके एक जो ये बना हुआ है बुद्ध स्मृति पार्क, यहाँ पर यहाँ श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड, जापान और इंडोनेशिया से प्राप्त स्मृति अवशेष रखे गए हैं। किसमें? बुद्ध स्मृति पार्क में। और यह जो पार्क है यह 22 एकड़ भूमि में निर्मित है। तो आपको यह याद रखना है कि जो बौद्ध स्मृति पार्क है साथियों, यह कहाँ पर स्थित है? तो यह पटना में स्थित है। मधेपुरा की बात की जाए, यह श्रृंग ऋषि का आश्रम है। कौन? मधेपुरा। यह श्रृंग ऋषि का आश्रम है जो सिद्धेश्वर स्थान से सम, जो सिंधेश्वर स्थान में स्थित है। कहाँ पर है? सिंधेश्वर स्थान में स्थित है। क्या? मधेपुरा। पादरी की हवेली जो आप देख रहे हैं, चित्र बना हुआ है वो किसका? पादरी की हवेली का। यह पटना का सबसे पुराना चर्च है। पादरी की हवेली है, यह पटना का सबसे पुराना चर्च है। तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को पीर अली के नेतृत्व में बहावी आंदोलनकारियों ने इस चर्च पर आक्रमण कर कई अंग्रेजों को मार दिया था। कहाँ पर? पादरी की हवेली में। कब मार दिया था? तो तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन में, जिसका नेतृत्व पीर अली ने किया था। ठीक है। और इस चर्च का जो निर्माण है वह फादर जोसेफ, फादर जोसेफ ने सत्रह सौ बहत्तर में किया था। कब किया था? सत्रह सौ बहत्तर में किया था। किसका? पादरी की हवेली का। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि ये कहाँ पर है? पटना में स्थित है। आगे बात करें तो वो है बक्सर साथियों स्थान। यह है बक्सर का युद्ध, आपको पता है ये सन सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में इसका यह युद्ध हुआ था। वह यह युद्ध मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मीर कासिम, बंगाल के नवाब मीर कासिम के के एक पक्ष और दूसरे पक्ष में कौन था? अंग्रेजों, अंग्रेज थे, जिसका नेतृत्व कौन कर रहा था? हेक्टर मुनरो कर रहा था। कौन कर रहा था? Hector Munro. तो इस बक्सर के युद्ध में जो जीत हुई थी वो किसकी हुई थी? वो हुई थी आप हुई थी अंग्रेजों की, है ना। जिसका नेतृत्व कौन कर रहा था, जिसका सेनापति कौन था? तो वो था हेक्टर मुनरो। ठीक है, तो यह आपके बिहार से संबंधित प्रमुख पर्यटन स्थलों के नाम थे जो आपने पढ़े हैं, तो उनको आपको याद रखना है। साथियों यदि यह वीडियो अच्छा लगा हो आपको तो आप आगे शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे मैं बहुत सा मैटर लाने वाला हूँ यहाँ पे। अगली वीडियो में हम जो बात करेंगे तो वो ये जो फैक्ट हैं आपके, जैसे एक नज़र में बिहार हैं, तो इनकी बात करेंगे। और यदि आपको ये pdf चाहिए हो तो बताया था मैंने आपके लिए कि जो ये नंबर लिखा हुआ है सतासी छप्पन सत्ताईस बहत्तर बानवे, आपको इस नंबर पे साठ रुपये पेमेंट कर देना है phone pe, google pay, Paytm, Bhim app से। और आप जो स्क्रीनशॉट भेजेंगे व्हाट्सएप पर इसी नंबर पर, तो आपको pdf मिल जाएगी, है ना। तो ये आप वीडियो ज़रूर देखें और pdf लें और प्रिंट करा के इसको आराम से पढ़ें। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और कोई सुझाव सुधार के लिए गुंजाइश हो तो आप ज़रूर बताइएगा। साथियों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।